हेलो एवरीवन, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का study coach ninety one YouTube channel में। दोस्तों आज के न्यूज़पेपर अमर उजाला में आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। आप लोग की एग्जाम सेंटर में कुछ गड़बड़ी हुआ है, उसको लेकर के हंगामा हुआ है। क्या हुआ है पूरी मैटर आप लोगों को इस वीडियो में जानने को मिलेगा, तो वीडियो के साथ आप सभी लोग पूरा अंत तक बने रहिएगा। अगर ऐसा ही रहा तो हो सकता है आप लोग का एग्जाम पोस्टपोन्ड हो जाए। चलिए भैया पहले हम इस न्यूज़ को देख लेते हैं, उसके बाद में जो भी बातें करनी रहेगी आपसे तब करेंगे। तो यहाँ पर जो आज के न्यूज़पेपर में अपडेट आ रही है अमर उजाला में, ये न्यूज़पेपर लखनऊ की है और देखते हैं इसकी मेन हेडिंग। तो पॉलिटेक्निक सम सेमेस्टर परीक्षा के केंद्र निर्धारण में गड़बड़ियों पर हंगामा, दूसरे जिलों में बनाए परीक्षा केंद्र, कॉलेज प्रबंधकों ने जो है मुख्यमंत्री से की शिकायत। यहां पर अब हम लोग देख लेते हैं इसमें पूरी विस्तार से मैटर कहां दी गई है, कहां की सेंटर किस जिले में, किस कॉलेज की सेंटर कहां जो है शिफ्ट की गई है, जिसके लिए इतना बवाल हो रहा है। पॉलिटेक्निक की सम सेमेस्टर परीक्षा जो है वो पच्चीस जून से शुरू हो रही। परीक्षा के केंद्रों के निर्धारण में गड़बड़ियां सामने आई है। परीक्षा केंद्रों को मंगलवार रात जारी सूची में छात्रों की परीक्षा केंद्रों उनके मूल जिले से बाहर कर दिया गया है। वहीं एक ही कॉलेज में कई कॉलेजों के छात्रों का परीक्षा केंद्र बना दिया गया है। अब देखिए यहाँ पर प्रॉब्लम्स ये है कि आप लोग की डिस्ट्रिक्ट से, जिस डिस्ट्रिक्ट में आप पढ़ रहे हैं वहां से जो है अदर डिस्ट्रिक्ट में कर दिया गया है इस एग्जाम सेंटर। और एक प्रॉब्लम और कि एक ही कॉलेज में कई कॉलेज के छात्रों को जो है एग्जाम सेंटर दे दिया गया है। उसके बाद में इन गड़बड़ियों को लेकर जो है कॉलेज प्रबंधकों ने जो है मुख्यमंत्री से शिकायत की है। हंगामा बढ़ता देख प्राविधिक शिक्षा परिषद के सचिव ने फोन बंद कर लिया है। Bteup सचिव मिस्टर सुनील कुमार सोनकर ने ऐसा हंगामा देखते हुए अपनी फोन को स्विच ऑफ कर लिए थे। ठीक है, सम सेमेस्टर बैक पेपर व ओनली बैक पेपर, वार्षिक पद्धति पाठ्यक्रम और multi point entry and credit system की परीक्षा के लिए प्रदेश में जो है चार सौ एक और लखनऊ में जो है पंद्रह केंद्र बनाए गए हैं। उसके बाद में लेकिन उनमें से जो है कई गड़बड़ियां सामने आई। गाजीपुर स्थित एक कॉलेज के प्रबंधक रमेश सिंह ने लिखित में मुख्यमंत्री से शिकायत की है। कॉलेज प्रबंधकों ने प्राविधिक शिक्षा परिषद के सचिव पर परीक्षा केंद्रों के निर्धारण में घोर अनियमितता करने का आरोप लगाया है। गाजीपुर के छात्रों को वाराणसी तो वाराणसी के छात्रों को जो है जौनपुर भेजा है इन्होंने एग्जाम सेंटर। ठीक है, गाजीपुर के जखनिया स्थित doctor B R Ambedkar polytechnic college के छात्रों का जो परीक्षा केंद्र है वो वाराणसी के कैथी स्थित doctor Vijay institute of education and technology को बनाया गया है। वाराणसी के बाबतपुर स्थित Banaras institute of pharmacy, Varanasi के फूलपुर स्थित Banaras institute of polytechnic and engineering और वाराणसी के कैथी स्थित doctor Vijay institute of education and technology के छात्रों का परीक्षा केंद्र जो है जौनपुर के R P S college of pharmacy में बनाया गया है। तो दोस्तों देखिए यही प्रॉब्लम थी कि पहली बात तो आप लोग की एग्जाम सेंटर आप लोग के भैया डिस्ट्रिक्ट से अलग डिस्ट्रिक्ट में भेज दिया गया और एक प्रॉब्लम की एक ही कॉलेज में तीन चार जो है कॉलेज की एग्जाम सेंटर को भेज दिया गया। वहां पर जो है एग्जाम कैसे हो पाएगा, इसको लेकर के जो है मुख्यमंत्री से शिकायत की गई। तो यहां पर देखिए सचिव कार्यालय से गायब, फोन भी बंद। ठीक है, परीक्षा केंद्रों की गड़बड़ियों को लेकर जो है हंगामा बढ़ता देख प्राविधिक शिक्षा परिषद के सचिव सुनील सोनकर ने बुधवार से सुबह ही अपना मोबाइल फोन बंद कर लिया।
वे पूरे दिन कार्यालय में भी नहीं रहे। कार्यालय में उनसे संपर्क करने का प्रयास किया गया लेकिन शाम तक जो है वो नहीं पहुंचे, ठीक है। तो ये हाल थी bteup सचिव सर का। आप देखिए क्या होता है, आप लोग की एग्जाम सेंटर तो एक बार फिर से अपडेट होगी, ठीक है। जब आप लोग का एग्जाम सेंटर अपडेट होगा तो हो सकता है कुछ टाइम लगे, जब टाइम लगेगा तो हो सकता है एग्जाम भी आप लोग का कुछ दिन पोस्टपोन्ड हो, अगर होता है ऐसा तो ठीक है। लेकिन आप लोग को अपनी प्रिपरेशन पच्चीस तारीख से मान करके चलनी है, ठीक है। आप लोग अपनी प्रिपरेशन पच्चीस तारीख से पेपर स्टार्ट है, जो पेपर आपका पच्चीस तारीख को है उसका आप लोग अच्छे तरीके से प्रिपरेशन और रिवीजन करेंगे, ठीक है। आप लोगों को इन सभी मैटरों में नहीं पढ़ना है, ठीक है। जो भी अपडेट्स रहेगा मैं आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है। जैसे ही एग्जाम सेंटर अपडेट आएगी मैं आप लोगों को जो है टेलीग्राम पर एग्जाम सेंटर सेंड कर दूंगा और साथ में मैं आप लोग को यूट्यूब पर भी इसके बारे में अपडेट दे दूंगा, ठीक है। और इसके बाद में अब आप लोग की स्क्रूटनी और रिवैल्यूएशन की रिजल्ट की बात करें तो कल यार अंदाजा लगाया जा रहा था कि कल आप लोग का रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन अभी तक जो है आप लोग की रिजल्ट की घोषणा नहीं हुई है। देखिए अब एग्जाम पोस्टपोन्ड होना ही बन रहा है। अब देखिए क्या होता है, आप सभी लोग लेकिन इसको मन में मत लाइएगा, आप सभी लोग जो है अपनी प्रिपरेशन कीजिए। अब देखिए यहाँ पर आप लोग के एग्जाम सेंटर को लेकर के प्रॉब्लम हो चुकी है, वहां पर स्क्रूटनी और रिवैल्यूएशन के रिजल्ट को लेकर के अभी भी कोई अपडेट नहीं मिल पा रही है, ठीक है। तो अब क्या होगा ऐसी स्थिति में, अब देखा जाएगा, जो भी होगा आप लोग को अपडेट्स मिलेगा, ठीक है। तो आप सभी लोग चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाकी आप सभी लोग प्रिपरेशन अपनी करते रहिए जो आप लोग की पच्चीस तारीख को एग्जाम है उसकी, ठीक है। बाकी दोस्तों इस वीडियो में इतना ही बताना था। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप सभी लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन को पहले पाने के लिए। बाकी मिलते हैं फिर हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।